के लों फ्रेंड्स तो आज हम जानेगे कि कैसे हम लोग छोस्टिंग करीड़े और क्या चीज़ होस्टिंग कियो हमको जरूरी है यह साली चीज़ आज मैं आपको बताऊंगा इस व्यडियो के दर तो स्टो बने लगे इस वीडियो को साथ माइवम बशेख श्वास्तो एंड आप सभी जानते हैं कि वेबसाइट को ना किया तो एक तरह से लाइब नहीं हो पाई है कि आपने समय वेबसाइट बनाई अब उसमें कोई डेटा आपने फीड किया कहीं ना कहीं स्टोर होना जरूदी होता आप विडियो को आपने सिर्फ डॉमेन खणते होता है। अब इसके बनाएंगे के डेटा चाहीं आप विइसमें कहां यूनिटेशे मूवी आपको चलानी है तो मूवी देखने के लिए आप TV स्कीन पर देख तो सकते मूवी पर उसको स्टोर करने के लिए या हाट डेस हो गई या और भी कोई ड्राइब हो गई वह सारी जरूत पड़ती है अगर उस ख्रूर करना हो तो जिसमें वी उसको आप सेफ़ कर रखें होंगे ऐसी होस्टीं होता है अब वेब सब्कूर सेछा उपके लिए ऐसे कि उसकी कितनी रैम है क्या स्पीड देगा होस्चिंन हमें हमाई वेब साइ्ट कितनी जल्दी खुले гी ये सारी चीज़े आप होस्टिंग खरीते देखतें तो जैसे के अगा आप स्चार्टक करें नहीं है तो फ्री होस्ट भी याँ ले सकते काफी कंपनी है चेहित काफी पर हाँ आप वहाँ पर कर सकते हैं जब आप प्रॉपर अपनी वेबसाइट जाको करना होगा तो आप नई होस्टिंग भी ले सकते हैं हर एक चीज को आपको रिन्यू कराना होता है एक एक टाइम पर आपने डोमेन खरीदा आप उसको रिन्यू कराएंगे होस्टिंग खरीदी आप उसको रिन्यू कराएंगे डोमेन अगया एक बाग का हो गया तो किसी और ने डोमेन खरीदा तो आपको डोमेन नहीं मिल पाएगा पर हाँ अगा होस्टिंग एक्सपायर होती बाइचान तो आपकी समझे कुछ ताइम के लिए साइट तो लाइब न कर सकते हो पर डोमेन अगा पाइचन सला गया और किसी और ने खरीद देया तो फिर आपको उसके लिए काफी यूज मांवन पे करना पड़ेगा खरीदने के लिए डोमेन को तो हम लोग देखते जाता है डोमेन कैसा हम होस्टिंग कैसी हम खरीदने जाए कुछ लोग शेयर सब कुछ के पड़े थी वह 24 आवर्स वर कर रहे होते हैं आप अपने CPU को चाहिए सर्वर बना सकते हैं आपने साइट को उसी के अंदर स्चोर करके पूरा उसका डेटा आप उसको लाइप कर सकते ईजली पर हाँ वह चीज है कि आपकी साइट तब तक ही चलेगी आपका वह सर्वर जो है 24 आवर्स चलते रहना चीज है अगो एक बार ही बंद हो गया वह फोग गया बंद हो तो आपकी साइट डाउन हो जाए पदर मज़ा कोई क्लिक किया आपकी साइट पर खुली नेरी साइट ही ने कुली के नाट भी लोड़ेट दिखा रहा है तो साइट सर्वर सब्सक्राइब आपकी जरूरी होता है अब यह वह फॉस्टिंग और भी क्या इंपॉर्टन होती है जैसे कि क्लिक किया तो खुली नेरी अब क्लिक करके खुलने का यह जरूरी नहीं आपके नेट की स्पीड हो यह समझी यह समझे यह कि पहले टाइम पेसे नेरी काड लेत जो 100 MBBS ट्रांसवर कर रहे हैं ऐसे हाटड़ेस में भी होते हैं यह इतने MBBS पर सेकंड ट्रांसवर करेगा यह इंपॉर्डन होता देखना अब होता है कि हम लोग होस्टिंग खरीटे तो उसमें देखना होता है कि हमारा जो सर्वर हमको दिया जा रहा है वो सब किता पाउरफ होस्टिंग हमको दे रहे हैं इतने परसेंटेज मतलब 25 25 25 25 25 परसेंट में देया जा रहा है सब को सर्वर बाट रहे पर हुआ क्या उन्होंने आपको दिखाया तो यह चीज पर पदला उसके अंदर बट गया और भी ज्यादे मतलब वह आपको 25 परसेंट में दो लोग का ब पूस्पीड चली जाएगी आपकी 50-60 सेकेंट यह सबसे बड़ा रॉबैक हो जाता है अदमी को अब आदमी इसमें देखना जरूरी क्या होता है कि हमने होस्टिंग को खरीदी अगर है तो हमाई कितनी स्पीड में खुल लई है वह हमाई कितना टाइम पीरेड ले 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 कोई आपके दुकान पर आया और वह आपको एक घंटे खड़ाए लाया है कि भाई दर्वाजा कोल दे दर्वाजा कोल दे समान दे दे अब एक घंटे बर रिस्पॉंस कर रहे हो तो तो टिकर रहे है क्या कस्टमर नहीं अगल वगल 20 दुकाने और तो तुरंद वह निकल र इन्टरेट की दुनिया है यहां पर कस्टमर मुश्किल से कस्टमर आपके हां पर रुकेगा मैक्स तु मैकस मदी तीन से चार सेंड आदमी रूखना चाहता है वस तीन चार सेंड अगर आप पर टाइम डिले कर गया तो आपकी अपसाइट अगर नहीं खुल पाई तो लेकित यहां गर्वी आपकी अपर अपर पार रिखनें कर जब आपके नहीन सेड को मुझे तु क्यिस लेक्या हैं अगर आप प्रेंट्स पर्परस अबसको प्रेंच को नेकिकर पार देख लिए उसके बाद जब आपके थौड़ग हो जाएं कि खुल कि अनृयां ब्रकु में इस topic को पर बतातु कि आब इसी बाव कपता बनाएंगे कितनी बाफ टीम् आप मेटर चेंज और लेज़ेंगे चीज़ें याद आएगेहिं कि नइई इस चीज़ की में जिसमें भी आपको सबसे सस्ता डोमेन मिल जाए है, वही वेबसाइट साथ डोमेन खरीज लिए जगा, क्यों डोमेन से आपको बहुत जादा कोई काम नहीं है, मेरा की होस्टिंग इंपॉर्टेंट होती है, क्या होस्टिंग कितनी स्पीट की है, क्या कॉन्फिगरेशन होस् ओस्टिंग कितने प्रकार की होती है, कैसे कैसे होस्टिंग होती है, कैसे उसको पर्चेस किया जा सकता है? सो फ्रेंट से देखिए गोडेडी की हमें खोल लग ही है होस्टिंग प्लान यहाप आपको देखने में मिल जाएगा वर्डप्रेस होस्टिंग एस लोग एस 99 पीस पर मन्त यहाप देखिए कि यह वर्डप्रेस से आपको वेबसाइट बनाना चाह रहे है तो आप यहाँ सो होस्टिंग ले सकते हैं इसली यहाप देखिए स्टेप इजी है ट्राफिक वॉल्यूम लोग से लेका हाई तक यह जमान चलिए है हंडेड लोग तक यह समाल सकती है अगराम से चंट्रोल पैनल आपको गोडड़ी का मिल जाएगा बैक अप मिल जाएगा आपको फ्री डॉमेन विद एन्वेड प्लैन फ्री प्रोफेश्चनल फीचर वेबसाइट प्री इंस्टॉल वर्डप्रेस में पहले इंस्टॉल आपको मिल जाएगा यह सारे फीचर आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगे यह देखे इसी तरह ऐसे चार पांच है इनके वर्डप्रेस होस्टिंग एक है एक वेब होस्टिंग है सिंपल इसमें आप इकनोमिकल वर्क एंड बेसिक वेबसाइट बना सकते हैं यह सारे चीज़ है इसमें आपको सबसे पहले चीज़ है कि आप इसमें अगर स्टीमल कोडिंग अली वेबसाइट बनाना चाते हैं तो वह भी बना सकते हैं ठीक ऐसे देखें वेब होस्टिंग बिजनेस होस्टिंग है यह 1159 की यह VPS होस्टिंग है 439 की आपको यहां पर तमाम होस्टिंग है अपको देखें दिखाता है कि यह क्लाउड ओस्टिंग है यह समय काफी अच्छी चल लिए क्लाउड होस्टिंग आपकी थेज भी है थोड़ी स्पीड भी इसकी अच्छी आती है काफी देजी से नो आपको बेटर रहती है एक तरह से आपको पूरा-पूरा समझे एक सर्वर प्रवाइड हो जाता है कम पैसों में तो यह आपकी 30 डेज मनी बैग गरेंटी भी आगा आपको नहीं कि अच्छी लगी तो में देखिए होस्टिंग होता है कि सारे चीज़े हैं जितनी विबसाइट हैं यह सब होस्टिंग खरीती है यह अपना सर्वर बना के रखे हुए काफी बड़े बड़े ठंडे इलाकों में रखे रहती हैं गरम इलाकों नहीं रखा जाता है क्योंकि जैसे कि आप सभी जानते होंगे कि CPU या कुछ भी है जब 24 आवस चलना होता है तो काफी गरम हो जाता है तो उसको ठंड़ा रखने को सब्सक्राइब को जाकर परचेस का सकते हैं जो भी आपने वेबसाइट खरीद रखी है उस वेबसाइट को देखके आप यहां से कोई जाकर होस्टिंग खरीद लीजे टो जोस्टों होस्टिंग जब खरीद लीजे तो फिर आप मजे बताइए कि क्या क्या है अब मैं आगए आपको कल वीडियो दिखाऊंगा आगे की तो जोस्टों आपने देख लिए कैसे होस्टिंग कर अगर आप प्रेटिस के परपस से ख़िजने चाहते हैं आप फ्री ओस्टिंग खरी लीजे उसमें भी आप वो सारे काम कर पाएंगे पर आप काम सारे कर पाएंगे अगर आपको एक प्रोफेशनल वेबसाइट बनाने चाहे नहीं इस वेबसाइट मुझे आगे तरी जाना है तो आप एक 99 डूपीस की होस्टिंग परचेस का सकते हैं एक साल के लिए वह उसको परचेस जैसे ही कर लिए उसको फिल मैं कल आपको करनेट किया जाता है होस्टिंग को तो आशा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो और पूरी तरह समझ में आई हो कि होस्टिंग क्या होती है तो अगर वीडियो आपको समझ में आई हो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीज़ेगा और चैनल को स यह मैं उसके ऊपर भी वीडियो आपको बना के प्रोवाइड कर दूँगा किये कि आप कौन सा वेबसाइट किस टॉपिक के बारे में जानना चाहते है डिस्टर मार्केटिंग से रिलेटेड हो या कंप्टिर से रिलेटेड कोई भी टॉपिक हो आप उसके बारे में अगा ज